आप देख रहे हैं Chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए December 2023 के होने वाले EXAMS के लिए एग्ज़ाम TIPS की कि किस तरीके से आपको अपने EXAMS की तैयारी, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी चाहिए, जिससे आगे आने वाले EXAMS में आपको ज़्यादा MARKS मिल सके और आप आसानी से उन EXAMS को क्लियर कर पाएँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें मैं आपको कुछ TIPS बताऊंगा कि जिस तरीके से आपको अगले एक से दो महीने के अंदर, यानी कि पूरे नवंबर के महीने में और December के महीने में अपने सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, जिससे कि आप आसानी से कम समय में और कम एफर्ट में EXAMS को क्लियर कर पाएँ। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले किसी भी सब्जेक्ट के एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले, चाहे वो बैचलर डिग्री का हो, मास्टर डिग्री का हो, सर्टिफिकेट हो या डिप्लोमा हो, आपको कुछ चीज़ों की जानकारी अपने पास रख लेनी चाहिए। उसके बाद ही आपको एग्ज़ाम की जो तैयारी है वो शुरू करनी चाहिए। जिसमें सबसे पहले है कि आपको एक एग्ज़ाम का पैटर्न पता होना चाहिए कि एग्ज़ाम में क्या होता है। लॉन्ग आंसर्स आ रहे हैं, शॉर्ट आंसर्स आ रहे हैं, वन वर्ड के आंसर्स आ रहे हैं, किस तरीके से आपका एग्ज़ाम का पैटर्न है, कितने क्वेश्चंस आपको पूछे जाने वाले हैं, शॉर्ट आंसर्स में ज़्यादा पूछे जाने वाले हैं या लॉन्ग आंसर्स में ज़्यादा पूछे जाने वाले हैं। उसके बाद टाइमिंग की भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कई बार स्टूडेंट इस तरीके की गलती कर देते हैं कि दो घंटे का एग्ज़ाम है लेकिन वो तीन घंटे के एग्ज़ाम की तैयारी के हिसाब से अपने एग्ज़ाम हॉल के अंदर जाते हैं और बाद में जब उनके पास एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर आता है, वहाँ पर जब उनको पता चलता है कि दो घंटे का एग्ज़ाम है तो उनको काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि उनसे छूट जाते हैं। तो ये जानकारी, सारी जानकारी आपको पहले से ही होनी चाहिए जब आप एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर रहे हैं। उसके बाद type of question, important topics कितने हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि बार-बार पूछे जा रहे हैं, ये सारी जानकारी जो है आपको वो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं उनमें मिल जाती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, किसी भी सब्जेक्ट का एग्जाम की तैयारी करने से पहले उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को आपको डाउनलोड कर लेना है और अपने पास रख लेना है। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपको IGNOU की जो वेबसाइट है उसके डाउनलोड सेक्शन में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। मैंने भी सेपरेट वीडियो बनाई हुई है कि किस तरीके से आप इनको डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। आपको june 2022, December 2021, june 2021 और December 2020 यानी कि चार क्वेश्चन पेपर हैं जो कि आपके पास होने चाहिए। उसके बाद ये क्वेश्चन पेपर जब आप डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद क्या करना है, एक तो इन चारों क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करके अपने पास रख लेना है, क्योंकि जो चार ये क्वेश्चन पेपर हैं उन्हीं से ही आपको 20 से 25% ऐसा क्वेश्चन होंगे जो कि एज इट इज वही पूछ ले जाएंगे जो कि पिछले चार बार में पूछे गए हैं। यानी कि आपके 20 से 25% नंबर तो सिर्फ इसमें में आ जाएंगे कि आप ये क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोड कीजिए और इनको सॉल्व कीजिए।
उसके बाद इससे आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का भी पता चलेगा कि कौन-कौन से किस तरीके के चैप्टर्स हैं जो कि जिनसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिनसे बार-बार पूछा जा रहा है। उसके बाद आपको पता चलेगा कि एग्जाम का पैटर्न क्या है, ज़्यादा क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, शॉर्ट आंसर्स में या लॉन्ग आंसर्स में 10 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या 20 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उस तरीके से आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। अगर आपसे एक एक नंबर के क्वेश्चन डेफिनेशंस में पूछे जा रहे हैं तो आप जब भी चैप्टर को पढ़ें तो उसमें एक नंबर के जितने भी है कोई डेफिनेशन है उनको तो इस तरीके से याद कर सकते हैं। अगर 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उस तरीके से आप पूरे उस टॉपिक को पढ़ सकते हैं ताकि 10 नंबर में आप उसको लिख पाएँ। तो ये सारी जानकारी जो है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से मिलेगी। तो सबसे पहला काम क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोड कीजिए, उनको सॉल्व कीजिए और इन सब की जानकारी, एग्जाम पैटर्न, कितने नंबर का एग्जाम आने वाला है, कौन-कौन से क्वेश्चन आपके शॉर्ट आंसर्स में या लॉन्ग आंसर्स में पूछे जाने वाले, इनकी जानकारी रखिए। दूसरा काम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में आपको 7 से 8 दिन का समय लग सकता है इन सारे काम को करने के लिए, उनको सॉल्व करने के लिए, क्योंकि 4 क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करना इतना आसान नहीं है, और खासकर तब अगर आपने बिल्कुल भी एग्जाम की तैयारी पहले से नहीं शुरू की है। उसके बाद आपको क्या करना है, हर चैप्टर से, यानी कि IGNOU की जो बुक है उसके हर चैप्टर के जो एस ए क्यू है, यानी कि टॉपिक के बाद जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो, और टेक्स्ट बुक क्वेश्चन यानी कि चैप्टर के बाद जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो, और समरी जो है, इन तीन को तैयार करना है। यानी कि एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाला काम हो गया, उसके बाद दूसरा काम आपको क्या करना है, एस ए क्यू, टी बी क्यू और समरी को तैयार करना है। ये काम आपको करना है जब आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाला पूरा काम कंप्लीट हो जाए। आपसे 4 से 5 आपको कम से कम पेपर जो है वो देने पड़ते हैं और आपके पास 1 से 1.5 महीने की एग्जाम की तैयारी के लिए अगर आपके पास टाइम है तो इतना काम करने में, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को हर सब्जेक्ट के सॉल्व करने में और उनके फिर समरी को, टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस को और एस ए क्यू को सॉल्व करने में ही ज़्यादातर टाइम जो है आपका वो चला जाएगा। उसके बाद आपके पास टाइम ज़्यादा बचेगा नहीं। तो उसमें बाकी अगर कोई भी चैप्टर ऐसा रहता है, कोई भी ऐसा सब्जेक्ट ऐसा रहता है जिसमें आपने ज़्यादा तैयारी नहीं की, कितने भी, अ, मान लीजिए, क्योंकि आपका अगर 4 क्रेडिट का है, 8 क्रेडिट का है, तो उसमें 18 से 20 चैप्टर्स जो होते हैं वो हो सकते हैं जो कि आपको पढ़ने होंगे, तो उनमें सबको सबको आप तैयार नहीं कर पाएंगे। जो चैप्टर्स रहते हैं तो उनके लिए आप गाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइड में हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं वो दिए हुए रहते हैं और ऑलरेडी सॉल्व होते हैं, यानी कि उनके लिए आपको अलग से मेहनत नहीं करनी। तो उन चैप्टर्स को जो कि आप इस तरीके से तैयार नहीं कर पाए, उनको आप गाइड की मदद से गाइड में उस चैप्टर को खोलिए, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन होंगे वो सारे के सारे आपको वहां पर दिख जाएंगे और मिल जाएंगे। उनके जरिए आप उन चैप्टर्स को तैयार कर सकते हैं।
आप नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीद सकते हैं मेरे दिए हुए लिंक से। मेरे कोड चौहान का इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। इसका जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स जब आप खोलेंगे तो वहाँ पर आपको नीरज पब्लिकेशन की गाइड का लिंक मिलेगा। उसमें आपको जब आपसे कोड, कूपन कोड पूछा जाए तो वहाँ पर आपको चौहान डालना है और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है वो दिया जाएगा। इन तीन तरीकों का आप इस्तेमाल कर लीजिए और आपके 75 से 80% मार्क्स बड़ी आसानी से आ जाएंगे। तो आप इनका इस्तेमाल कीजिए। अभी आपके पास अगर हम देखें तो पूरा अक्टूबर का महीना भी है, पूरा नवंबर का महीना भी है। दो महीने में ये काम आप आसानी से कर सकते हैं और बिना किसी टेंशन के आप एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।